जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, नया वर्ष 2021 उम्मीदों भरा वर्ष। नया वर्ष शुरू होते ही बहुत सी उम्मीदें हमारे अंदर होती हैं कि इस नए वर्ष की शुरुआत कैसी होगी, इस नए वर्ष में हम क्या कुछ खास करेंगे या हमारी जो ग्रह नक्षत्र हैं वो कितना हमें सपोर्ट करेंगे। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे जनवरी माह की। जनवरी का महीना कुंभ राशि के लोगों के लिए कैसा रहेगा, इस माह की शुरुआत आपके कार्यक्षेत्र में किस तरह के परिवर्तन लेकर आएगी, आपके आर्थिक जीवन में किस तरह का बदलाव लेकर आएगी, आपका प्रेम जीवन, आपका वैवाहिक जीवन परवान चढ़ेगा या नहीं, पारिवारिक जीवन आपका सुख में रहेगा या नहीं, और साथ ही आपका स्वास्थ्य कैसा होगा। और साथ ही जानेंगे इस वीडियो के अंत में कुछ महत्वपूर्ण उपायों के बारे में जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। नया वर्ष का नया महीना नई उम्मीदों के साथ, ग्रह नक्षत्रों की स्थिति के साथ बहुत कुछ बदलने वाला है। जनवरी का महीना कुंभ राशि के लोगों के लिए बेहद खास अंदाज में शुरू होने वाला है और किस तरह से, चलिए शुरू करते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले छोटा सा निवेदन है, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। कुंभ राशि की बात कर रहे हैं। कुंभ राशि का स्वामी शनि होता है, जो कि वायु राशि कहलाई जाती है। और देखिए, जहां तक इन कुंभ राशि के लोगों की बात है तो बहुत ही आकर्षक, बहुत मजबूत स्थिति वाले होते हैं ये लोग। ये लोग बड़ी जल्दी घुलने मिलने वाले रहते हैं, दोस्ताना मजाकिया स्वभाव इनका होता है। और 2021 में जब शुरुआत होगी जनवरी माह की, तो बड़े अच्छे शुभ संयोगों के साथ तो इस दिन की शुरुआत होगी। सर्वार्थ सिद्धि योग में, बुधादित्य योग में, रवि योग में, अमृत सिद्धि योग में इस महीने की शुरुआत होने वाली है, जो आपके जीवन में बड़े अच्छे परिणाम लेकर आएगी। तो इस महीने सबसे पहले कार्यक्षेत्र के बारे में जानेंगे कि कैसा रहेगा। कार्यक्षेत्र में कुंभ राशि के लोगों के लिए, उन लोगों के लिए बहुत अनुकूल साबित होगा जो अभी फ्रेशर हैं, जो अभी नया काम शुरू करने वाले हैं, अपने करियर में नए नए हैं या करियर की तलाश कर रहे हैं। उनके लिए ये साल की शुरुआत बड़ी सुहावनी होने वाली है। आपकी इच्छाएं पूरी हो सकती हैं। आप अपनी प्रोफाइल बनाएं और उस प्रोफाइल के ज़रिए नौकरी मिलने की पूरी संभावना आपकी रहेगी। देखिए, जो आप प्रयास करेंगे उसमें गारंटेड आपको जॉब मिलेगी। फ्रेशर्स के लिए तो सबसे उत्तम इस महीने की शुरुआत होने वाली है। इसके अलावा इस राशि के जो व्यवसायी हैं, जो बिजनेस करने वाले लोग हैं, वो भी अपने कार्य में कुछ नयापन लाने का काम करेंगे, कुछ नयापन लेकर आएंगे, कुछ नई योजनाएं बनाएंगे। और इस दौरान आपका तैयार किया हो गया कोई लेआउट आगे बढ़ने की संभावनाओं के साथ चलेगा, बड़े अवसर आपको दिला सकता है। तो कमर कस के तैयार रहें इस नए वर्ष का नए तरीके से स्वागत करने के लिए।
केतु जो कि आपके दसवें घर में है, वो आपको नई योजनाओं, नई परियोजनाओं के लिए विचार प्रदान करने में सहायक साबित होंगे। बहुत साब अच्छे साबित होने वाले हैं शुरुआत से ही। और दसवें घर का स्वामी मंगल इस समय मेष राशि में पेशे के तीसरे घर में मौजूद है, जो आपको अपनी इच्छाओं की दिशा में काम करने के लिए अच्छी ऊर्जा प्रदान करेगा, आपकी गतिशीलता को बढ़ाएगा। साथ ही आपके भाई बहनों का पूरा सपोर्ट मिलेगा। आप अगर अपने बिजनेस में नया काम करने की सोच रहे हैं तो उसमें भी आपको मदद मिलेगी, प्रमोशन आपका हो सकता है। इस दौरान आपको कोई नौकरी के सिलसिले में कोई स्थानांतरण भी हो सकता है, दूसरी जगह भेजा जा सकता है। और यदि नौकरी बदलने के बारे में विचार कर रहे हैं तो रुक जाएं, अभी वो नौकरी आप ना बदलें, क्योंकि वो अनुकूल रिजल्ट नहीं देगा आपके लिए। जो लोग प्रोग्रामिंग कंप्यूटर से जुड़े हैं या किसी लैंग्वेज से जुड़े हैं, IT से जुड़े हैं, कंप्यूटर डिटेक्टिव एजेंसी से जुड़े हैं, उनके लिए इस महीने की शुरुआत लाभदायक, बेहद प्रभावशाली रहने वाली है। अब आपका आर्थिक जीवन कैसा होगा, वित्तीय स्थिति कैसी होगी आपकी? तो देखिए, आप इस दौरान अगर आपने लोन लिया हुआ है तो आपको लोन चुकाने के बारे में सबसे पहले सोचना है। इसके लिए क्या करना है, एक तो अपने खर्चों पर कंट्रोल करें, अनावश्यक खर्च बिल्कुल ना करें। और इस समय के दौरान आप कुछ ऐसी चीज़ों की तरफ आकर्षित हो सकते हैं जो आपको आसानी से जल्दी पैसा कमाने के बारे में कुछ आइडियाज़ दें। ऐसी चीज़ों की तरफ आप हो सकते हैं, जैसे सट्टा बाजार हुआ, जुआ हुआ, कहीं पैसे लगाना हुआ। तो आपको ये चेतावनी पहले ही देखिए दे दी जाए कि ऐसी गतिविधियों में शामिल बिल्कुल ना हो, वरना इसके अंत में आपको घाटा उठाना पड़ सकता है। अपने पैसे को बचा कर रखें, उसे बर्बाद ना करें। ग्यारहवें और दूसरे भाव का जो स्वामी बृहस्पति देव हैं, वो मकर राशि में थोड़ी सी दुर्बल स्थिति में शुरुआत में होंगे, जो आपके खर्चों को बढ़ा सकते हैं। ऐसे में कोई भी निवेश ना करें। निवेश की बजाय आपको अपने जो पहले कार्य हैं उन पर ध्यान देना है, खर्चों पर कंट्रोल करना है। तो थोड़ी सी सावधानी रखते हुए इस महीने को आपको बिताना है। आर्थिक पक्ष से जो महीने के मध्य का समय है, उसके बाद का समय आपकी उम्मीदों को पूरा करेगा, अच्छा रहेगा। आप अपनी बुद्धिमानी से, अपनी समझदारी से हर कार्य की एक योजना बनाएंगे और उस पर उचित तरीके से काम करेंगे, जिससे आप हर परिस्थिति को कंट्रोल कर सकते हैं। अब प्रेम जीवन, वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा? तो प्रेम जीवन के लिहाज से शुरुआती दौर थोड़ा संघर्षपूर्ण हो सकता है और इस समय आप अपने रिश्ते में कुछ जल्दबाजी दिखा सकते हैं, आक्रामक हो सकते हैं। तो ये आपको थोड़ी सी इस पर ध्यान देना होगा। थोड़ा जुनूनी हो सकते हैं, भाव भावक भावुक हो सकते हैं। तो इन चीज़ों में थोड़ा ध्यान रखें, क्योंकि इससे रिश्तों में गड़बड़ी हो सकती है, कुछ गलतफहमियां हो सकती हैं।
तो इन चीज़ों की तरफ आपको ज़्यादा ध्यान देना है। और शादीशुदा लोग जो हैं उनके लिए बहुत अच्छा समय है। युवा लोग शादी के बंधन में बंध सकते हैं। आप अपने पार्टनर के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे, जीवन साथी के साथ प्रेम से रहेंगे, खूबसूरत पलों का आनंद लेंगे, बेहद खुश रहेंगे आप इस दौरान। युवावस्था वाले लोग अपने पार्टनर के साथ डेट पर भी जाएंगे और इस दौरान आप अपने परिवार को बढ़ाने के बारे में भी सोच सकते हैं। आपका पारिवारिक जीवन कैसा होगा? तो पारिवारिक जीवन के लिहाज से तो कुंभ राशि के लोगों के लिए ये महीना जश्न मनाने का महीना है। आप बहुत अच्छी समारोह में शामिल होंगे, आपको अवसर मिलेगा अच्छे समारोह में शामिल होने का, या आप अपने घर में खुद कोई बड़ा आयोजन रख सकते हैं। अपने परिवार के साथ मिलने और उनके साथ अच्छा समय व्यतीत करने में आपके लिए ये समय मददगार साबित होगा। इसके साथ ही आप किसी पिकनिक पर जा सकते हैं, दूर दराज के रिश्तेदार के साथ जा सकते हैं। देखिए, वृषभ राहु इस दौरान वृषभ राशि में है, जो आपका चौथा भाव है, तो ये आपके माताजी को लेकर अधिक सुरक्षात्मक महसूस कराएगा आपको। इस दौरान आप किसी लंबी दूरी की यात्रा की प्लानिंग कर सकते हैं और पारिवारिक लिहाज से तो ये महीना बहुत शानदार आपके लिए रहने वाला है। अपने प्रियजनों के साथ, खास लोगों के साथ अच्छे पल बिताएंगे और हर पल का खुलकर आनंद भी लेंगे। स्वास्थ्य के लिहाज से भी ये महीना आपके लिए अच्छा कहा जा सकता है। छोटी मोटी स्वास्थ्य संबंधी परेशानी हो सकती हैं, लेकिन बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि स्वास्थ्य धन दौलत से कम नहीं होता। जब आप फिट रहेंगे तो कुछ भी कर सकते हैं। समय पर व्यायाम करें, जिम जाएं, योग करें, अच्छा खाना खाएं, घर का भोजन खाएं, आरामदायक जीवन जिएं, तब आपका स्वास्थ्य बहुत उत्तम रहेगा और खुशी मनाएं कि इस महीने आपको स्वास्थ्य संबंधी कोई परेशानी नहीं होगी। आप कुछ ऐसे उपायों के बारे में जानेंगे जो बहुत महत्वपूर्ण आपके लिए होने वाले हैं इस महीने में। एक इस महीने की जो शुरुआत का दिन है, यानी 1 जनवरी से अपने लिए एक नियम बनाएं। अपने माथे पर चंदन और केसर का तिलक लगाना शुरू करें। सुबह स्नान आदि करने के बाद प्रतिदिन लगाना शुरू करें। गाय को रोटी गुड़ खिलाएं, लेकिन चंदन और केसर आप लगाएं। आप कुछ ही महीनों में देखेंगे कितने बड़े बदलाव जिंदगी में होते हैं, कहाँ से आप कहाँ पहुँच सकते हैं। गुरुवार के दिन पीले कपड़े आप पहन सकते हैं, जो अच्छा रहेगा, और गायत्री मंत्र का जप करना शुरू करें। अब आपके घर में जो बड़े बुजुर्ग हैं, दादा दादी हुए, नाना नानी हुए, उनका सम्मान करें और उनकी देखभाल करें। ये कुछ काम कुंभ राशि के लोगों के जीवन में बड़ा बदलाव लेकर आ सकते हैं, आपको फर्श से अर्श तक ले जा सकते हैं। इस चीज़ को याद रखें और काम में जुट जाएं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दें।